Hey everybody, welcome back to Genuine airdrops channel. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Gitcoin Grant राउंड 14 के बारे में, कौन कौन से प्रोजेक्ट को डोनेट करना है। तो ये 8 जून से स्टार्ट हो चुका है, 23 जून तक एक्टिव रहेगा। अभी भी काफ़ी सारा टाइम हम लोगों के पास है। इसके अंदर दोस्तों मैंने 62 प्रोजेक्ट्स करीब ऐड किए हैं और अगर आपकी नज़र में कोई और अच्छे प्रोजेक्ट हो तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, टेलीग्राम पर आके बता सकते हैं, जैसे भी आपको सही लगे। बाकी आप लोगों के साथ मैं लिस्ट शेयर कर दूंगा कि कौन कौन से प्रोजेक्ट यहाँ पर मैंने ऐड किए हैं अपनी इस लिस्ट के अंदर। पूरा लिंक शेयर कर दूंगा यहाँ पर, जैसे कि लिखा आ रहा है शेयर टू कलेक्शन, तो कलेक्शन लिस्ट में शेयर कर दूंगा आपके साथ। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम है दोस्तों Gitcoin Grant के अंदर जो मुझे यहाँ पर फेस करनी पड़ रही है। हो सकता है आप में से काफ़ी सारे लोग भी इस चीज़ को फेस कर रहे हों, आप लोग चेक ज़रूर करिएगा। यहाँ पर जैसे कि लिखा है मैक्सिमाइज your impact, यानी कि मेरा करंटली जो मैचिंग स्कोर है या जो मेरा ट्रस्ट बोनस का जो इम्पैक्ट है वो यहाँ पर 50% दिखा रहा है ओनली। तो जब आप यहाँ पर आते हो, अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करते हो एंड यहाँ पर आपका ट्रस्ट बोनस का एक सेक्शन मिलता है, जिसके अंदर आप देखोगे तो हम लोग पहले यहाँ पर अपना, जैसे हम लोगों ने ENS, Bright ID, Google ID and GitHub का अकाउंट, ये सब यहाँ पर हम लोगों ने वेरीफाई किए हुए थे। तो वो वाला जो पोर्टल था दोस्तों वो यहाँ पर डायरेक्ट आता था। लेकिन अभी इन लोगों ने अपना ट्रस्ट बोनस को वेरिफिकेशन के लिए अलग से एक वेबसाइट बना दी है, जिसके अंदर हमें जितनी भी हमारी जो आईडीज़ हैं, जैसे कि Bright ID, Pope, ENS and GitHub, ये सब हमें यहाँ पर वेरीफाई करने पड़ेंगे, जो कि हमारा यहाँ पर ट्रस्ट बोनस का स्कोर बढ़ाते हैं। ट्रस्ट बोनस का स्कोर बढ़ने से हमारा इम्पैक्ट स्कोर अच्छा होगा एंड इम्पैक्ट स्कोर अच्छा होने से हमारा जब हम डोनेट करते हैं तो हमारा यहाँ पर मैचिंग फंड, यहाँ पर मैचिंग पूल के अंदर जो फंड है वो अमाउंट यहाँ पर इंक्रीज होगा। तो कहीं ना कहीं ये हमारे अकाउंट की एक गुडविल बनाता है और जब हम किसी प्रोजेक्ट को डोनेट करते हैं तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा एक प्लस पॉइंट होता है। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये आ रही है कि मेरा यहाँ पर सारे अकाउंट वेरीफाइड हैं। ये प्रॉब्लम पिछले शायद 1-2 दिन से आ रही है। तो मैं कनेक्ट कर रहा हूँ अपने पासपोर्ट से। जब आप पासपोर्ट पर क्लिक करते हो तो आपके सामने ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों के ये सभी आपको वेरीफाई करने पड़ेंगे। ENS के बारे में बहुत से लोग पूछ रहे थे, शायद नए लोग हैं जिनको नहीं पता। ENS वही लोग यहाँ पर वेरीफाई करा सकते हैं जिन लोगों ने .ethereum नाम का डोमेन, जैसे कि यहाँ पर मेरा .eth नाम का डोमेन है, ये परचेस किया हुआ होगा ENS domain. Pope वही लोग वेरीफाई करा सकते हैं जिनके पास पोप की कोई NFT होगी। बहुत पहले भी हम लोगों ने क्लेम करी थी, रिसेंटली भी अभी टेलीग्राम पर मैंने आपके साथ शेयर किया था कि पोप की NFT claim कर सकते हैं टेस्टनेट इथेरियम मर्ज इवेंट के साथ ही साथ, तो वहाँ पर भी बहुत से लोगों ने क्लेम करी थी। Bright ID को कैसे वेरीफाई करना है इसके बारे में भी एक स्पेशल वीडियो आपके साथ मैं शेयर कर चुका हूँ। Google ID, Facebook ID and Twitter ID, तो ये सभी लोग वेरीफाई कर सकते हैं, एंड गिटहब की भी। एंड यहाँ पर प्रूफ ऑफ ह्यूमन की भी एक दोस्तों डिफरेंट प्रोजेक्ट है एंड पॉसिबिलिटीज़ है कि इसका भी टोकन यहाँ पर आ सकता है। तो अभी तक मैंने वेरीफाई नहीं किया है। मैं इसको कैसे वेरीफाई करना है दोस्तों, इसका थोड़ा सा ट्रिकी है और थोड़ा डिटेल से मैं आपको टेलीग्राम पर एक शॉर्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे इसको वेरीफाई कर सकते हैं। आप में से जितने लोगों ने कर लिया अच्छी बात है, नहीं किया है तो अभी भी हमारे पास टाइम है, हम लोग यहाँ पर इसको वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन मेन प्रॉब्लम हमारी ये नहीं है, मेन प्रॉब्लम हमारी ये है करंटली कि यहाँ पर जब मैं कनेक्ट कर रहा हूँ तो वैलिडेशन यहाँ पर फेल्ड लिखा हुआ आ रहा है। तो ये वैलिडेशन फेल्ड वाला जो इशू है ये मुझे ही नहीं, काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पर आ रहा है। काफ़ी सारे लोगों ने यहाँ पर इस प्रॉब्लम के बारे में यहाँ पर बताया हुआ है। आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं जगह जगह लोगों ने स्क्रीनशॉट के साथ शेयर किया है कि उनको वैलिडेशन फेल्ड का यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर एडमिन क्या बोलता है, अगर आपको वैलिडेशन फेल्ड का प्रॉब्लम आ रही है तो passport.gitcoin website पर जाइए, यानी कि इसी वाली वेबसाइट पर जाइए। यहाँ पर जाने के बाद आपका जो मेटामास्क यहाँ पर कनेक्टेड दिखा रहा है, इसको पहले आप लोग यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि इसको डिस्कनेक्ट कर दो, यानी कि यहाँ से भी डिस्कनेक्ट कर दो, गिटकॉइन की वेबसाइट से भी आपका जो मेटामास्क है यहाँ से भी इसको आप डिस्कनेक्ट कर दो, ओके। तो डिस्कनेक्ट करने के बाद फिर से ये बोल रहे हैं कि अपनी आईडी को लॉग आउट करके लॉगिन करो एंड रिकनेक्ट करो और उसके बाद फिर से ट्राई करो। लेकिन ये सब मैंने ट्राई कर लिया, उसके बाद भी ये नहीं हो रहा है। तो जब जिन लोगों का ये यहाँ पर प्रॉब्लम जो है, ये अगर मैं जैसे आपको फिर से दिखा देता हूँ, वैलिडेशन वाली यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम है अगर ये नहीं होती है, सही नहीं होती है, तो एडमिन बोल रहा है कि यहाँ पर डिस्कॉर्ड पर आकर हमें टिकट रेज करनी पड़ेगी एंड अपनी जो प्रॉब्लम है यानी कि describe your failure scenario, your Gitcoin user profile, यानी कि अपनी प्रोफाइल का लिंक हमें देना पड़ेगा अपनी गिटकॉइन का, एंड your wallet address जिसके थ्रू आपने कनेक्ट किया है अपने मेटामास्क को, ठीक है। अब देखिए मेरा मैचिंग स्कोर यहाँ पर बता रहा है कि 150% है, यानी कि 100 out 10 out of 10 है, ठीक है। तो एंड यहाँ पर मैं सेव पासपोर्ट पर क्लिक करता हूँ, यानी कि जो हमारा मैचिंग स्कोर है इसको सेव करना है हमें गिटकॉइन की वेबसाइट पर, जैसे कि ये हमें बार बार इसको वेरीफाई नहीं करवाना पड़े, ठीक है। तो यहाँ पर ये वैलिडेशन यहाँ पर चल रही है और वैलिडेशन यहाँ पर फेल्ड हो जाती है, तो ये प्रॉब्लम यहाँ पर आ रही है। तो अगर आप लोग भी ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो 23 को यहाँ पर गिटकॉइन का जो डोनेशन एंड हो रहा है उससे पहले ही यहाँ पर टिकट रेज करो, एडमिन को अपनी प्रॉब्लम बताओ, अपना फेलियर सिनेरियो बताओ कि क्या क्या, मतलब जब आप क्या करते हो तो वहाँ पर फेलियर सिनेरियो, मतलब जो वहाँ पर फेल शो कर रहा है उसके बारे में आप चाहो तो एक वीडियो क्लिप बनाकर भी एडमिन को दे सकते हो। गिटकॉइन का अपना प्रोफाइल लिंक देना, ठीक है। एंड यहाँ पर आपने अपना गिटकॉइन का वॉलेट एड्रेस देना है, यानी कि अपना मेटामास्क का एड्रेस जिसके थ्रू आपने कनेक्ट किया है। तो उसके अलावा दोस्तों बाकी की ये कुछ प्रोजेक्ट हैं एंड इन प्रोजेक्ट का लिंक मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में या फिर टेलीग्राम पर भी वहाँ पर आपके साथ शेयर कर दूंगा, दोनों जगह पर। एंड ये सभी प्रोजेक्ट हैं जो कुछ काम के हैं, कुछ तो ओल्ड हैं, कुछ न्यू हैं इनके अंदर, एंड इनके अंदर पोटेंशियल है। तो अभी जो डोनेशन हमारा अमाउंट जा रहा है दोस्तों, मैं इथेरियम में डोनेट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि सभी लोग जानते हैं कि इथेरियम डाउन है, बिटकॉइन डाउन है, तो इथेरियम ज़्यादा जाएंगे अपनी साइड से। अगर आपके पास USDC कोई स्टेबल कॉइन है तो आप उसमें डोनेट कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आप यहाँ पर $1 मिनिमम डोनेट कर पाएंगे, ठीक है। $1 से कम डोनेट यहाँ पर नहीं होगा। तो अप्लाई टू ऑल पर क्लिक कर देना। मैं यहाँ पर USDC के थ्रू डोनेट करूँगा।
एंड यहाँ पर दोस्तों हम लोग चेकआउट कर सकते हैं पॉलीगॉन के through, ZK sync and standard checkout, यानी कि डायरेक्ट इथेरियम मेननेट के थ्रू, ये हम सभी को ऑलरेडी पता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम ये है, हमने जो इनमें से बहुत सारे प्रोजेक्ट जो ऐड करे हैं, कुछ प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो ZK sync को सपोर्ट करते हैं, कुछ ऐसे हैं जो पॉलीगॉन को सपोर्ट करते हैं। तो मतलब दोनों ये मतलब सभी नेटवर्क को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। जैसे कि ZK sync से मुझे डोनेट करना है तो 12 ग्रांट्स यहाँ पर जो है, मतलब यानी कि 12 प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो ZK sync को सपोर्ट ही नहीं कर रहे हैं। एंड अगर मैं पॉलीगॉन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर ये भी बता रहा है कि बहुत से प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो यहाँ पर ग्रांट रिसीव नहीं करेंगे, जो पॉलीगॉन को सपोर्ट नहीं करते हैं। एंड अगर हम यहाँ पर स्टैंडर्ड चेकआउट करते हैं तो स्टैंडर्ड चेकआउट हम लोग कर सकते हैं, यानी कि इसमें सभी प्रोजेक्ट डोनेट हो जाएंगे बाय डिफ़ॉल्ट, क्योंकि इथेरियम के मेन नेट के थ्रू डायरेक्टली ये लिंक्ड है, तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। एंड यहाँ पर जो फीस बता रहा है दोस्तों, वो फीस भी यहाँ पर कम बता रहा है। ये I guess approve करने की फ़ीस है यहाँ पर। एंड मेरे हिसाब से पहले से फ़ीस काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है, $5-6 के अंदर यहाँ पर काम हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर ये अप्रूव्ड अमाउंट $78 दिखा रहा है, जबकि यहाँ पर $65 में टोटल। तो I guess हमारा जो अमाउंट जो डिडक्ट होगा वो $65 ही डिडक्ट होगा। बाकी दोस्तों अभी मैं ट्रांजेक्शन कंप्लीट नहीं कर रहा, क्योंकि जब तक यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम है मैचिंग स्कोर वाली, ये जब तक सॉल्व नहीं जाती, मैंने यहाँ पर डिस्कॉर्ड पर टिकट रेस कर दी है। एंड जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, अभी जस्ट एडमिन को मैंने सब इतना कुछ ही बताया और एडमिन बोल रहा है जल्दी यहाँ पर इस पर इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा, उसको फिक्स किया जाएगा जो मेरे अकाउंट में प्रॉब्लम है इधर। ठीक है, तो अगर आपके पास भी कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो पहले उसको फिक्स करवाना, उसके बाद ही यहाँ पर डोनेट करना। अभी टाइम है हमारे पास 23 जून तक का, तो तब तक आप लोग यहाँ पर वेट कर सकते हैं और उससे पहले हमें यहाँ पर डोनेट करना है। तो जो दोस्त यहाँ पर सोच रहे थे कि हम ZK Singh से डोनेट कर लेंगे इस बार, पहले से काफ़ी टाइम से पहले सोच रखा था, सो अफसोस यहाँ पर बहुत से प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो सपोर्ट ही नहीं कर रहे हैं, तो ZK Singh से हम लोग यहाँ पर नहीं कर पाएंगे। स्टैंडर्ड चेकआउट करना पड़ेगा, फीस भी कम हो गया है तो प्रॉब्लम की बात नहीं है। और बाकी क्या स्टेटस रहता है, यानी कि जब मैं इसको डोनेट करूँगा तो आपको बताऊँगा पूरा कि कैसे मैंने डोनेट किया, मतलब कितना एग्जैक्ट फ़ीस वहाँ पर लगा और क्या स्टेटस रहा प्रॉपर। तो एक क्लिप बना लूँगा मैं डोनेट करते वक्त, और वो छोटी सी क्लिप है होगी जो भी, वो मैं आपके साथ यहाँ पर टेलीग्राम पर शेयर करूँगा। तो टेलीग्राम का चैनल हमारा ध्यान से आप लोग ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे। इसके अलावा बहुत सारी अपडेट है यहाँ पर। पिकल NFT का हम लोगों ने एयर ड्रॉप ज्वाइन किया था, 5000 रैंडम लोगों को NFT मिलनी थी, 0.06 इथेरियम फ्लोर प्राइस है, काफ़ी अच्छी फ्लोर प्राइस है। तो यहाँ पर जो लोग विनर हैं, काफ़ी सारे लोग अपनी कम्युनिटी में से विन कर रहे हैं इसमें, तो आप में से काफ़ी सारे लोग विनर होंगे। ये NFT का डिस्ट्रीब्यूशन आज होगा, काउंटडाउन यहाँ पर चल रहा है, इस काउंटडाउन के फिनिश होने के बाद डिस्ट्रीब्यूशन होगा, इनके डिस्कॉर्ड पर यहाँ पर हमें इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, तो देख लेना। उसके अलावा बहुत सी चीज़ें हैं एंड यहाँ पर आपके साथ जो शेयर करी हैं बहुत सी इन्फॉर्मेशन, अपडेट्स एंड फन चीज़ें।
बाकी दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम लोग बहुत जल्दी। यहाँ पर सुखावटी टेस्ट नेट के रिगार्डिंग काफ़ी अच्छा यहाँ पर लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर बताया गया है SKT tokens and mysterious airdrop यहाँ पर आएंगे जो यहाँ पर इनके टेस्ट नेट को परफॉर्म करेंगे। हालांकि SKT token already listed है एक्सचेंज पर, लेकिन यहाँ पर मिस्टीरियस एयरड्रॉप क्या होंगे तो इसको हम लोग ज्वाइन करेंगे, इसके जो टास्क है उनको कैसे फॉलो करना है उसके बारे में आपके साथ मैं शेयर करूंगा। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं दोस्तों, ये सिर्फ और सिर्फ PC users के लिए, जो लोग विंडोज़ यूज़ कर सकते हैं, लाइनक्स या फिर मैक OS X use कर सकते हैं, उन लोगों के लिए है। बेसिकली विंडोज़ यूज़र के लिए यहाँ पर बेस्ट कंफर्टेबल रहेगा। अगर आप एक लिनक्स यूज़र हो तो अभी आप कर सकते हो, लेकिन मैंने अभी चेक किया कि मैक के लिए नहीं है। सो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही है, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर नए टॉपिक के साथ, नए एयरड्रॉप्स के साथ। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, तब तक के लिए bye bye, take care and see you soon.